नमस्कार बच्चों, आज हम जिस कहानी के साथ आपके सामने उपस्थित हैं, उस कहानी का नाम है स्मृति और इसके लेखक हैं श्री राम शर्मा। ये जो स्मृति कहानी है, आपकी पूरक पुस्तक संचयन में से ली गई है। एक बात विशेष रूप से ध्यान में रखिए कि इसमें से आपको थ्री प्लस थ्री यानी सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। और हमारी जो तैयारी होगी वो छः नंबर की तैयारी होगी, ठीक है? अब कहानी के बारे में बताने के साथ साथ बहुत कुछ समझाने वाला भी है, ध्यान से सुनते जाइए। ये जो कहानी आप लोग में मुझसे सुनने जा रहे हैं, ये 112 साल पुरानी कहानी है 112 इयर्स ओल्ड। 112 साल पुरानी कहानी। अब 112 साल पुराने भारत और भारतवासियों के बारे में अंदाज़ा लगाओ। उस ज़माने के बच्चे पैदल जाया करते थे स्कूल, नंगे पैर भी जाया करते थे, हो सकता है नंगे पैर भी जाते हों। उस समय के बच्चे धोती और कुर्ता पहना करते थे। उस समय के बच्चे हाथ में डंडा लेकर जंगल के रास्ते से स्कूल में पढ़ने जाते थे। डंडा हाथ में इसलिए होता था कि अगर जंगल के रास्ते में कोई जानवर, सांप वगैरह, कोई खतरनाक जानवर कुछ भी मिल जाए तो उसे डंडे से डराया जाए, मारा जाए। बच्चों की एक टोली रोज़ स्कूल जाती थी और वो स्कूल भी दूसरे गाँव में, एक गाँव से दूसरे गाँव जाना पड़ता था। ये मैंने सारी सिचुएशन आपको समझाई। अब इस सारी की सारी स्थिति को अपने दिमाग में रखते हुए कहानी को सुनिए। जब लेखक छोटा बच्चा था, ये 1908 की बात है 1908 की बात है, जब लेखक बहुत छोटा था और अपने बच्चों, अपने जो क्लास में पढ़ने वाले बच्चे थे उनके साथ मिलकर स्कूल जाया करता था। और ये स्कूल उनका दूसरे गाँव में था, जिस गाँव का नाम था मक्खनपुर। अब बच्चे रोज़ रोज़ स्कूल जाते थे, हाथ में डंडे होते थे और सारे के सारे बच्चे इकट्ठे जाते थे, सारे के सारे वापस भी इकट्ठे आते थे, क्योंकि बीच में जंगल का रास्ता पड़ता था। एक दिन लेखक अपने दोस्तों के साथ बेरी की झाड़ी से, जिसका नाम किताब में झर बेरियाँ रखा है, तो आप सब लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि बेर जो होते हैं पेड़ पर भी लगते हैं और झाड़ियों में भी लग, लगते हैं। तो जो झाड़ियों पे लगते हैं उनको झरबेरियाँ बोलते हैं। तो झरबेरियों से बेर तोड़ तोड़ के खा रहे थे। उस दिन ठंड भी बहुत थी कि अचानक गाँव से कोई आदमी आया और उसने ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाई कि तुम्हारे बड़े भाई तुमको बुला रहे हैं और तुम यहाँ पर बेर तोड़ के खा रहे हो। अब लेखक को डर लग गया कि बड़े भाई ने बुलाया है, अब तो पिटाई होएगी क्योंकि हम लोग स्कूल से घर ठीक टाइम पे नहीं पहुँचे, उल्टा हम लोग यहाँ वहाँ बेर खा के समय को व्यर्थ गंवा रहे थे, तो अब भाई पिटाई करेंगे। वो डरते डरते भाई के पास पहुँचा तो जो बड़े भाई थे उन्होंने कुछ चिट्ठियाँ लिखी हुई थी और उन्होंने कहा कि ये चिट्ठियाँ अभी जाओ मक्खनपुर वहाँ पर जाकर इनको पोस्ट करके आओ, डाकखाने में डाल के आओ। अब लेखक को दोबारा से गाँव से निकलकर दूसरे गाँव में चिट्ठियाँ डालने के लिए जाना है। माँ को इस बात का पता चल गया कि बच्चे अब दोबारा से मक्खनपुर जाने वाले हैं तो माँ ने कुछ चने निकाले, कच्चे चने, और उनको दे दिया एक पोटली में बाँध के कि बेटा इनको भी भुनवा के ले आना। तो बच्चों ने वो चन, बच्चे ने वो चने भी ले लिए और उसके बाद जब वो जाने लगा तो छोटा भाई जिद करने लगा, नहीं मुझको भी आपके साथ जाना है। अब लेखक ने अपने छोटे भाई को साथ में लिया और भाई से चिट्ठियाँ लेकर उसने अपनी टोपी में चिट्ठियाँ रखी। भाई ने टोटल तीन चिट्ठियाँ दी थी और तीनों चिट्ठियाँ छोटे भाई ने अपनी टोपी में रखी और टोपी अपने सिर पर डाल ली और दोनों भाई गाँव से दूसरे गाँव की तरफ़ चल पड़े क्योंकि उनको चिट्ठियाँ आज की डेट में ही पोस्ट करनी थी। रास्ते में स्कूल जाते भी एक कुआँ पड़ता था तो अभी भी कुआँ रास्ते में पड़ने वाला था और उस कुएँ की खास बात ये थी कि उस कुएँ के अंदर एक बहुत बड़ा काले रंग का सांप था। बच्चे उस कुएँ में हर रोज पत्थर मारते थे और जब पत्थर सांप को लगता था तो सांप बहुत ज़ोर से गुस्से में फुंकारता था। इसके लिए किताब में, पाठ में फुसकार शब्द लिखा हुआ है। तो फुसकारना शब्द भी सांप के लिए ही इस्तेमाल होता है। तो सांप की फुसकार सुनकर या उसकी फुंकार सुनकर बच्चे बड़े खुश होते थे और उनकी खुशी का ये रोज़ का काम था कि अपनी खुशी को बढ़ाने के लिए वो हर रोज़ सांप को पत्थर मारते थे। अभी भी मक्खनपुर जाते हुए रास्ते में कुआँ आया तो लेखक के मन में फिर वही शरारत आई कि चलो चलते चलते एक बार सांप को पत्थर मार देते हैं, क्योंकि सांप कुएँ में था, कुएँ से बाहर आके तो उनको काट नहीं सकता था, डस नहीं सकता था, इसलिए बच्चों के लिए तमाशा था। तो जैसे ही लेखक ने टोपी अपने हाथ में पकड़ी और दूसरे हाथ से पत्थर सांप के ऊपर मारा कि उसको ये भूल गया कि उसके सिर पर तीन तीन चिट्ठियाँ हैं, वो तीनों चिट्ठियाँ लहराती हुई कुएँ में गिर गईं। चिट्ठियों को उस कुएँ में गिरते देखकर लेखक के होश उड़ गए कि अब क्या होगा। और जो छोटा भाई था उसने तो मुँह फाड़ फाड़ के रोना शुरू कर दिया, बहुत ज़ोर ज़ोर की आवाज़ करके रोना शुरू कर दिया कि अब क्या होगा। डर तो बड़े भाई को भी लग रहा था, बड़ा भाई यानी लेखक को, और इसके अलावा छोटे भाई को भी डर लग रहा था कि ये तो बहुत बड़ी गलती हो गई जो चिट्ठियाँ कुएँ में गिर गई। लेखक सोचता है अगर छोटे भाई को साथ ना लाया होता, चिट्ठियों पर मिट्टी डाल देता, दबा देता और मैं घर जाके झूठ बोल देता कि हाँ मैंने तो चिट्ठियाँ डाल दी हैं मक्खनपुर में। अब ये छोटे भाई को कौन समझाएगा, ये तो कभी ना कभी भेद खोल देगा।
अब लेखक थोड़ी देर तक तो सकते की हालत में था। सकते का मतलब संज्ञा शून्य संज्ञा शून्य मतलब सोचने की स्थिति में नहीं था मैं क्या करूँ और क्या ना करूँ। इसके बाद उसके दिल में आया कि कुछ भी हो, चिट्ठियाँ तो निकालनी पड़ेंगी, क्योंकि चिट्ठियाँ निकाले बिना बहुत मुश्किल होगी। अगर माँ के सामने ये घटना हुई होती तो माँ तो कह देती कि भाई दूसरी चिट्ठी लिख लो, अब तो माँ भी यहाँ नहीं है, अब मैं क्या करूँ, मुझे चिट्ठी लानी पड़ेगी। फिर उसने सोचा कि हमने ज़िंदगी में इतने सांप मारे हैं, अभी मैं पहले क्या करूँगा, कुएँ में नीचे उतर, उतरूँगा, पहले मैं सांप को मारूँगा, फिर मैं चिट्ठियाँ उठाऊँगा और कुएँ से बाहर आ जाऊँगा। उसने क्या किया, जो धोतियाँ बांधी हुई थी दोनों भाइयों ने और जो चने वाली धोतियाँ थी उन सबको बाँध कर कुएँ की डेक से बांधा और उसको क, उसका एक सिरा अपने छोटे भाई के हाथ में पकड़ाकर उसने कहा, तुम इसको कस के पकड़े रहना, मैं नीचे उतरता हूँ और जब मैं नीचे उतर के चिट्ठियाँ लेकर आ जाऊँगा फिर उसके बाद हम लोग जाकर इसको चिट्ठियों को पोस्ट कराएँगे। लेखक ने उसके दूसरे सिरे पर डंडा बांधा हुआ था धोतियों के, एक सिरा उसके भाई ने पकड़ा हुआ था और जब वह कुएँ में उतरने लगा कि सांप जो था वो फन उठाकर बैठा हुआ था। जब चार पाँच गज की दूरी रह गई तो धोती खत्म हो गई, क्योंकि छोटी धोतियाँ थी, कुएँ की तली तक नहीं जा रही थी। अचानक लेखक के हाथ से डंडा छूट गया और उसने देखा कि जो सांप था वो डंडे के साथ लिपट गया और उसने डंडे के ऊपर डंक मारा। उसके डंक मारने से डंडे के सिरे पर पीले रंग का एक तरल पदार्थ निकला, जो कि वो विष था, जहर था। लेखक डर के मारे कुएँ की दीवार के साथ पैर टिकाकर धोती के साथ लटका रहा। उसके पैरों से कुछ मिट्टी उखड़ी और वो सांप के ऊपर गिरी। सांप गुस्से में मिट्टी के ऊपर भी झपटा। लेखक ने इस चीज़ को देख लिया। तब उसके दिल में आया, उसने अपने हाथों से कुएँ की मिट्टी को उखाड़ा और सांप के दूसरी तरफ़ फेंक दिया। जब उसने सांप के दूसरी तरफ़ फेंका तो सांप का आसन बदल गया। आसन का मतलब उसकी पोजीशन चेंज हो गई। पहले जिस साइड वो मुँह करके बैठा था, अब उसका मुँह दूसरी तरफ़ हो गया। अब उससे ये हुआ कि लेखक की तरफ़ उसकी पीठ हो गई और पूंछ वाली साइड पत्र पड़े हुए थे। लेखक कुएँ के तली में उतरा और उसने अपने डंडे को उठाना चाहा कि डंडा उठाकर मैं सांप को मार दूँ, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाया क्योंकि जो सांप था वो फिर से डंडे के साथ लिपट गया और डंडे को डसने लगा। उसने, लेखक ने एक चिट्ठी उठा ली, मिट्टी को फिर फेंका और दूसरी तरफ़ से उसने फिर अपनी बाकी की चिट्ठियाँ उठाकर धोती से बांधी और फिर बहुत तेज़ी के साथ उसने सांप के ऊपर डंडे का, डंडे को खींचकर डंडे से प्रहार करना चाहा, लेकिन वो कुआँ जो था, उसका जो व्यास था, उसका जो गोलाई थी, वो बहुत छोटी थी कि उसका डंडा घूम नहीं सका और वो उसको मार नहीं पाया और अपनी जान बचाता हुआ लेखक बत्तीस फुट गहरे कुएँ से इतनी तेज़ी से ऊपर चढ़ा, इतनी तेज़ी से ऊपर चढ़ा कि उसकी सांस फूल गई और बड़ी मुश्किल से वो ऊपर आया। ऊपर आकर वो कुएँ की जगत पर ही लेट गया। थोड़ी देर के बाद वो मक्खनपुर गाँव में गया। वहाँ जाकर उसने चिट्ठियाँ भी पोस्ट कर दी, लेकिन उसको उसी वक्त इस बात का पता चला कि एक लड़के ने ये सब करते हुए उसे देख लिया है। उसने उस लड़के को बहुत मनाया, बहुत समझाया कि घर में किसी को मत बताना। जब लेखक दसवीं क्लास पास कर गया, जब उसने दसवीं क्लास के पेपर दे दिए और जब वो दसवीं क्लास उसने पास करी तब वो नाइनटीन फिफ्टीन सन था, मतलब 1915 था। 1915 में उसने टेंथ क्लास पास करी और जब उसने दसवीं क्लास पास करी उस दिन उसने अपनी माँ को ये सारी घटना बताई कि उसने इतनी छोटी उम्र में, 11 साल की छोटी उम्र में कितना बड़ा जोखिम उठाया था। तो माँ ने उसको अपनी गोदी में छिपा लिया। लेकिन माँ ने जब उसको पूछा कि जब तुमने सांप को पत्थर मारा था या जब तुमने सांप के ऊपर मिट्टी डाली थी तो क्या उसको लगी थी, लेखक कहता है उस समय इतनी घबराहट थी, इतनी घबराहट थी कि मुझे नहीं पता कि उसको सांप को मिट्टी लगी थी या पत्थर लगा था या लगा भी था या नहीं लगा था। उस समय मैं सोचने की स्थिति में नहीं था। उस समय बस मुझे एक ही बात याद आ रही थी कि किसी भी तरीके से चिट्ठियाँ निकालनी हैं और कुएँ से बाहर निकल आना है। बच्चे, कहानी ख़त्म हो गई। असलियत में ये कहानी एक संस्मरण है। संस्मरण वो होते हैं जिनको हम कहते हैं यादें। याद मतलब वो बात जो जो हमारे दिमाग में या हमारे दिल में हमेशा तक बनी रहती है। हम दिन रात, सालों साल, महीने, हफ्ते पता नहीं कितना कुछ करते रहते हैं, कितने लोगों से मिलते हैं, कितनी बातें करते हैं, लेकिन कुछ बातें जो याद रह जाती हैं, जो कभी नहीं भूलती हैं, उनको स्मरण कहते हैं। और जब उनको लिखा जाता है तो उसका नाम होता है संस्मरण। तो आप लोगों ने जिस कहानी को सुना है वो संस्मरण है और इसके लेखक श्री राम शर्मा हैं। मुझे लगता है आपको कहानी समझ में आई होगी। अगर हम आपको कहानी सुनाते हैं तो उसके बाद आपका काम होना चाहिए कि आप चैप्टर भी पढ़ें ताकि आपको ये कहानी पूरी तरह से याद हो जाए। Thank you बच्चों।